देहिन सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes विस्तुमिज जैन यूटूब चैनल में सबी साती एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे और दोस्तो इस्टार्ड हो चुका है आज का इस सेशन ये किलास रात्तरी नौवजे रोज होती है दोस्तो अपनी ये किलास ठीक है और दोस्तो अभी तक अगर आपने Self Study Classes एक डाउनलोड नहीं किया है तो एक जरूद डाउनलोड कर लें अगर आप दोस्तो बिलकुल फिरी में Test Series देना चाहते हैं प्रेक्टिस करना चाहते हैं तो Self Study Classes से डाउनलोड कर लो जहां पर दोस्तो सब्ताह में दो दिन 2020 Test Series करवाई जाती है है ना कौन-कौन से दिन रविबार और गुरुबार को 2020 Test Series करवाई जाती है तो बहुत सारे Test भी उपलब्द हैं अराम से आप फिरी में दे सकते हो हैना और साथ यो जिन भी साथियों को पैड कोर्स में अडविसल लेना है निचोड क्लास में अडविसल लेना है हैना अभी निचोड क्लास की लाइब क्लासे चल लई है दोस्तो तो आप भी अडविसल ले सकते हैं और अध्यन कर सकते हैं लेकिन आपको सबसे पहले Self-Study Classes एप डाउनलोड करना पड़ेगा ठी ठीक है साथी दोस्तो एक जुलाई से चतुर्थ बैच स्टार्ड हो रहा है इसके बारे में हम बता दें आपको कि एक जुलाई से अपना चतुर्थ बैच स्टार्ड होने वाला है और दोस्तो जो चतुर्थ बैच स्टार्ड होगा इसकी जो लाइब क्लासे चलेंगी सामको पाँच बज़े life class चलेगी एक और दूसरी class चलेगी सामको वाली दोस्तों क्या चलब पढ़ेंगे हम गद्यस आहित को पढ़ेंगे और वाली दोस्तों पद्यस आहित को पढ़ेंगे यानि कि बिल्कुल सुरुआत से अध्यन करने का आपका मुँका है और बहुत अच्छ अध्यन आप कर सकते हो दोस्तों थीक है? तो सामको साड़े छे वाले लाइप क्लास में आपको सुरुआत से हिंडी साहित की इतिहास लेकर कि स्रोत से लेकर के आदिकाल, भक्तिकाल, रितिकाल ऐसा अध्यन आपको करवाया जाएगा ठीक है तो जिन भी साथियों को एड़िसन लेना है वो एड़िसन लेकर के अध्यन कर सकते हैं वीडियो को लाइक करने दोस्तों और एक अभी बड़ा आफर आपके लिए है और वो बड़ा आफर है दोस्तों कि अब आपको 4000-3000 फीस नहीं भरनी अब आपको मात्र 1099 में जद्यन वाली के लासे मिलेंगी तिर्की वीडियो मिलेंगे एना डाउट करियर वाले वीडियो और दोस्तों बहुत सारे टैस्ट भी आपको मिलने वाले हैं ठीक है तो मैं तो कहता हूं जितने साती है और दोस्तों एक्जाम के लास्ट टाइम में सभी लोग एड़िशन करके पढ़ें बिल्कुल सस्ता कोर्स आपके लिए ठीक है तो सभी एड़िशन आज ही एड़िशन ले कल से दोस्तों बैच स्टार्ड हो जाएगा ठीक है लेकिन आफर आपके लिए भी है ठीक है बहुत बढ़िया चलिए स्टार्ट करते आज का ही सेशन और कल मैंने आपको बताया था कि परन दत्य जैसंकर पिरसाथ के किस नाटक का पात्र है ये क्वेस्चन आपको दिया था इस क्वेस्चन का नाम आपको बताना है पताईए परन दत्य जैसंकर पिरसाथ के किस नाटक का पात्र है फटाक से आपको चैन करना है और दोस्तों ये किलास अपनी रो कल दिया गया था अब आपको बताना है और बहुत सारे लोगों ने बिलकुल सही बताया है कि ऐसर यह जो नाटक हैं यह नाटक जैसंकर प्रिसाद के हैं है ना लेकिन परणदत्य जो है ये इसकंद गुप्तनाटक का पात्र है कौन से गुप्त का है इसकंद गुप्तनाटक का पात्र है तीन नमबर आपका बिलकूट चाहिए नेक्स्ट परनदत्य तो आपका हो गया दोस्तों यहाँ पर आईए कभीता क्या है निबंद के लेखक कौन है अच्छा कोस्चन कभीता क्या है यह निबंद किसका है कभीता क्या है निबंद के लेखक कौन है बताईए कविता क्या है निबंद के लेका कौन माने जाते हैं कविता क्या है निबंद के लेका कौन माने जाते हैं देखते हैं कौन कौन सही उत्तर बताता है बहुत सारे लोग हैं सही उत्तर आपको बताना है राइट आंसर बताया है कि सर राम चंदर सुकल यानि कि आपका जो एक नमबर है वो बिलकूर सही है, कभिता क्या है, ये निबंद है, राम चंदर सुकली जी का, ये नमबर राइट आंसर, बेरी गुड, निठले की डायरी, नामक हास ब्यंग निबंद संग्राई के लेखक कौन है, निठले की डायरी आपको बताना है दोस्तों, निठले क डायरी हास ब्यंग हैना, नामक हास ब्यंग निबंद संग्राई के लेखक कौन माने जाते हैं, निठले की डायरी नामक हास ब्यंग निबंद संग्राई के लेखक कौन है, हरी संकर परसाई, अध्यापक पूर्सें, कुवेरनात्राई, या फिर स्रीलाल सुकल, ये निठले की डायरी में आपने बिल्कुर साही आंसर चेहन किया है कि सर यह जो निठले की डायरी है कि निठले की डायरी हरी शंकर परसाई आप लगा दो एक नमबर आपका बिल्कुर साही हो जाएगा जिन्होंने एक नमबर बताया हरी संकर परसाई वो बिल्कुर साही है निठले की ड एक पूचा जाता है दोस्तो प्रेम संपत्ती लता पूचा जाता है इसका भी आपको बताना है और एक पूचा जाता है संपत्ती सास्त्र तो संपत्ती सास्त्र के लेखक सबसे पहले आपको बताना है तो बताईए स्रीधर पाटक हैं क्या बोलिसर ये तो सचंदेताबाद के प्रबर्तक हैं, स्रीलाल सुकल हैं, बोलिसर इनकी रचना तो राग दरबारी है, महाबीर पर साथ दुवेदी हैं क्या, बोलिसर सही पकड़े, बिलकुल महाबीर पर साथ दुवेदी हैं, और तीन नम्मर आपका बिलकुल सही हो जाएगा, है ना, लेकिन एक कॉस्चन और आ बहुत बढ़िया अंसर बोले सर यह प्रेम संपत्ति लता ठाक और जग मोहन की रचना है किसकी है ठाक और जग मोहन की और संपत्ति सास्त्र के रचनाकार महाबीर परसाथ दुबेदी है ना 1903 में एक क्या बन गए थे 1903 में बन गए थे सरस्वती के संपादक है ना मद्यकाल का स्वरूप के लेखा कौन है मद्यकालिर बोध का शरूप के रचना कार कौन माने जाते हैं उत्तर क्या हो जाएगा आपका मद्यकालीन बोध का स्वरूप एक किसकी रचना है यह रचना आपको बतानी है जिन भी सातियों ने अभी तक Self Study Classes एप डाउनलोड नहीं किया दोस्तों वो Play Store में जाए Self Study Classes एप डाउनलोड कर ले 2020 Testiniz फिरी होती Oliver आप लोगों के लिए आप कर सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर आपने सत्रा का आंसर बताया है कि सर मद्यकालिन बोध की जो रचना है, रचना किसकी है महावीर परशाद दुवेदी की, यानि कि तीन नंबर आपका सई हो जाएगा, दुवेदी जी है ना आपको पता है दोस्तो कि दुवेदी योग आपको पता है है ना दुवेदी योग का नाम दुवेदी योग के महा भी पर साथ दुवेदी के नाम पर पड़ा और आपको एक क्वेस्चन दिया जाता है कि दुवेदी योग को जागरण सुधारकाल किसन बिधा कौनसी रिखना बिधा है निसाद मासूरी की रचना बिधा क्या है रचना बिधा बताना ये कहाणी है रेखा चित्र है संस मरण है या फिर अले निबन्द है पताई ये निसाद मासुरी की रचना बिधा क्या है बताईए बहुत बढ़िया और बिधा आपको बताना है जागरन सुधारकाल तो सभी लोगों ने बता दिया कि सर जागरन सुधारकाल कहा है नगेंदर ने नगेंदर ने कहा बेरी गुड है ना बिलकोर शाई है तो यहाँ पर निसाद मासुरी दोस्तों यह ललित निबंद है यानि कि आपका जो D नमर है वो बिलकोर शाई है है ना अब आपको बताना है कि यह ललित निबंद किसका है जल्दी से बताए कमेंट में और यह ललित निबंद है है ना बे प्रगति बाद योग की समस्या पूर्ती किस योग की बिसेष्टा मानी जाती है कल से दोस्तों आपका नया बेच स्टार्ड होगा निचोड किलास जो होगी वो होगी दोपहर दो बच के 30 मिनिट पर है ना साम को 5 बजे बाली अथावत किलास चलेगी साम को 6 बजे बाली जो क पढ़ेंगे हैना समस्या पूर्ती किस योग की बिसेष्टा है यह आपको बताना है आज ही हमने दोस्तों बताया था आपको कि समस्या पूर्ती जो है यह भारतेंदु योग की बिसेष्टा है यानि कि आपका जो एक नंबर है वो बिलकुल शाही है और यहां पर आपका उ भारतेंदु युग सही हो जाएगा है ना अंगले क्वेस्चन है भारतेंदु युग का कौन सा कभी पुष्टी मार्ग में दीख छित था भारतेंदु युग का कौन सा कभी पुष्टी मार्ग में दीख छित था भारतेंदु युग का कौन सा कभी बताना है जल्दी सबी लोगों को बताना है उत्तर क्या हो जाएगा प्रश्ने क्रमांक 120 का उत्तर आपको चेहन करना है उत्तर क्या हो जाएगा जल्दी से सबी लोग चेहन करेंगे भारतेंदु युक का कौल सा कभी पुष्टी मार्ग में दीख्षे थे इसका अंसर आपको बताना है और सभी को पता है कि सर ये जो रचना है ये रचना है भारतेंदू हरेस्चंद की ठीक है भारतेंदू हरेस्चंद की रचना है ये बिलकुल शाही है बहुत बड़ी आंसर ठीक है यहाँ पर आते हैं दोस्तो ठीक है यहाँ पर आपका भारतेंदू हरिस्चंद बिल्कुल सही हो जाएगा ठीक है अंगले कॉस्चन क्यों बढ़ते हैं है ना बिल्कुल ए सही है मद्य कालीर शरूप का इसको थोड़ा सा सुदाल लेना दोस्तो यहाँ पर महाभीर परसाद दुबेदी नहीं यहाँ पर हजारी परसाद दुबेदी होना था ठीक है ये हजारी पर साथ दुवेदी इसको सुदालो बिल्कुल शाही है बहुत बढ़िया है ना ये हजारी पर साथ दुवेदी होना था इसका ये बिल्कुल शाही है ठीक है मद्द कालीन बोद का सुरूप मद्द कालिन बोध का सुरूप यह हजारी परसाद दुवेदी होना था ठीक है बहुत बढ़िया ओप्सन में से यहाँ पर नेक्स्ट कोस्टन की बात करते हैं अंगला कोस्टन यहाँ पर आ जाते हैं ठीक है दोहा कोस्ट के रचना कार कौन है बताएं दोहा कोस्ट किसकी रचना है इसका भी आपको चैन करना है और यहाँ पर सभी लोगों को पता है कि सरे दोहा कोस्ट जो रचना है इस सरहपाद की रचना है किसकी है सरहपाद की ठीक है इसको भी अपन को याद रख लेना है ठीक है बेरिगोड अगला कोस्चन देख लेते हैं अगला कोस्चन ने गोरक बानी का संपादन किस ने किया गोरक बानी का संपादन आपको बताना है शबी लोग बताएंगे यहाँ पर आपको गोरक बानी का संपादन बताना है दोस्तों यह संपादन किस ने किया गोरक बानी का संपादन किस ने किया बताईए गोरक बानी का संपादन किस ने किया ताचार हजारी परसाद दुवेदी ने राहुल सांकृत्याई ने पीता मर्दत बर्थवाल ने या फिर राम चंद्र सुकल ने ये भी आपको चैन करना है जल्दी से सबी लोग बताएं उत्तर क्या हो जाएगा और बहुत अच्छा कोस्चन आया है गोरक बानी का संपादन जो किया है दोस्तों वो किया है किस ने डाक्टर पीता मर्दत बर्थवाल ने यानि कि तीन नम्मर आपका बिलकुर सही हो जाएगा ठीक है बहुत बड़ी आंसर अंगले कोस्चन की और हम बढ़ेंगे अंगला कोस्चन है पद्माबत में उल्लेखित राजा रतन सेन कहां के राजा थे ये आपको बताना है बताईए पटाक से बताना है आपको उत्तर क्या हो जाएगा और बहुत बड़ी आंसर है कि पद्माबत में उल्लेखित जो राजा रतन सेन थे वो कहां के दोस्टो राजा थे तब आपका उत्तर होता है कि सरे चित्तोरगड की राजा थे यानि कि आपका जो एक नमबर है वो बिलकुर सही हो जाता है एक number right answer हो जाता है ठीक है अंगले question की और बढ़ेंगे हम अंगला question कीरती लता की भासा क्या है भटाक से आपको बताना है ठीक है और जल्दी बताएं कीरती लता की भासा क्या है कीरती लता की कीर्टी लता की भासा क्या मानी जाती है ये आपको चैन करना है उत्तर क्या हो जाएगा और बहुत अच्छा क्यूस्चन है कि सर कीर्टी लता की जो भासा है वो भासा है अबहट बिलकुर चाहिए अबहट आपका बिलकुर चाहिए है ना अब हट इनकी कीर्टी लता और कीर्टी पता का दोस्तो अब हट राइट अंसर हो जाएगा नेक्स्ट कोस्चन देखते हैं यहां पर अश्टछाप के प्रमुक कभी नंददास किसके सिस्से थे यानि कि नंददास के गुरू का नाम क्या था यह आपको बताना 125 अश्टछाप की इस्थापना सभी लोगों को पता है कब हुई थी 1565 में हुई थी है ना लेकिन दोस्तो तो आपको ये चीज भी पता है कि जो अश्ट छाप की इस्तापना 1565 में हुई थी है ना इसके इसमें नंददास भी सामिल थे अब नंददास सामिल थे तो नंददास के गुरू का नाम क्या था है ये भी आपको बताना है नंददास के गुरू का नाम क्या है जल्दी से कमेंट में लिखें और उत्तर चला जाएगा अश्ट छाप के प्रमुक कभी नंददास के गुरू का नाम था दोस्तो क्या बिठलनात क्या था इनके गुरू का नाम था बिठलनात तू नम्मर आपका बिलकुल सही हो जाएगा बी नम्मर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा ठीक है बहुत बढ़िया नेक्स्ट है हिंदी साहित में रीती काल को स्रंगार काल किस ने कहा अच्छा कोश्चन है बहुत बढ़िया कोश्चन है हिंदी साहित में रीती काल को स्रंगार काल किस ने कहा बताएं जल्दी से हिंदी सायत में रीती काल को स्रंगार काल किस ने कहा वीडियो को एक बार लाइक जरू करना दोस्तों अपने मित्रों तक सेयर कर दो जल्दी जल्दी से रीती काल को स्रंगार काल कहने वाले जो बिद्वान है वो कौन है जल्दी बताएं और बहुत बड़ी आंसर है कि सर स्रंगार काल जो कहा था वो कहा था विश्चुनात पिरसाद मिस्र ने कहा था यानि कि आपका तीन नमबर जो है वो बिल्कूर सही हो जाएगा तीन नमबर बिल्कूर सही है ठीक है अंगला question चलते हैं अब अलंकरत काल भी आपको पता है दोस्तों अलंकरत काल किसने कहा था मिश्रबंध हो ने है ना भूसन बिनुनाब राजिये कभिता बनिता मित्त ये क बताना है ये कथन किसका है ये जो कथन है ये कथन किसका है ये भी आपको बताना है लिखे जल्दी से लाइक जरूर कर दे एक बार वीडियो को भूसन बिनुनाब राजिये कभिता बनिता मित्त के रचना ये जो पंक्ती है ये पंक्ती किसकी है और ये पंक्ती मानी जाती है दोस्तों किसकी केशा उदास की किसकी मानी जाती है केशा उदास की मानी जाती है यानि कि आपका जो तीन नमबर है वो बिलकुल शही है शी न काल का आरंभ माना है आचार रामचंद्र सुकल ने किस कभी से रीती काल का आरंभ माना है आपको बताना है तुलशी दास से माना है चिंता मनी तरपाठी से माना है केसव दास से माना है या फिर मतिराम से माना है बताएं शबी लोग बताएंगे आचार रामचंद्र सुकल ने किस कभी से रीती काल का आरंभ माना है और आपको पता है नॉर्मल कोस्चन अगर आपसे पूछा जाए कि रीती काल के दोस्तो प्रबर्टक कौन है तब आप क्या लगाते हो रीती काल के प्रबर्टक केसा उदास लगाते हो लेकिन अगर आपसे नॉर्मल कोस्चन पूछा गय है कि दोस्तो राम चंद्र सुकल ने रीति काल का प्रबर्ता कि अमाना है या रीति काल का आरंबक से माना है तब आप उत्तर लगा देना चिंता मनी चिंता मनी यानि कि आपका जो two number है वो बिलकुर शही है और अगर normal question आप से पूछा जाए कि रीती काल के प्रबढ़ता कौन है तब आपका उत्तर होता है केस अधास ठीक है very good next है रीती मुक्त कभी कौन है दोस्तों रीती मुक्त कभी आपको बताना है देव बिहारी पदमाकर या फिर घनानंद रीती मुक्त कभी कौन है देव है बिहारी है पदमाकर है या फिर घनानंद है चैन करना है आपको रीटी मुक्त कभी कौन माने जाते हैं, कमेंट में लिखेंगे सबी लोग, रीटी मुक्त कभी कौन माने जाते हैं, देव हैं क्या, बिहारी, पदमाकर, या फिर घहनानंध, तब आपका सीधा उत्तर कहां जाता है, रीती मुक्त में तो आपको सीधा सीधा पता है कि सर रीती मुक्त है ना रीती मुक्त बेहारी तो नहीं है है ना बेहारी तो रीती सिद्ध है लेकिन आपका जो घनानंद है है ना ये क्या है ये रीती मुक्त है यानि कि आपका सीधा उत्तर डी की तरफ चला जाता है रीती मुक्त आपसे पूछा गया था कभी कुल कल्प तरू किसकी रचना है कभी कुल कल्प तरू की रचनाकार कौन माने जाते हैं कुल पती, चिंता मनी तरपाठी, पदमाकर या फिर घहनानंद कभी कुल कल्प तरू अपनने कई बार पढ़ा है कि कभी को कुल की चिंता है ना और एक रचना और पूछी जाती है कौनसी काब कल्प दुरू है ना तो काब कल्प दुरू भी पूछी जाती है तो काब कल्प दुरू रचना किसकी है और कभी कुल कल्प तरू रचना किसकी ह डौनों रचना हैं अलग-अलग हैं अलग-अलग कभीयों की हैं लेकिन कभी कुल कल्पतरू की रचनाकार तो बोले कभी को कुल की चिंता है ना कभितर रतनाकर और काब कल्पद्रूम ये आपका टू नम्मर सही है लेकिन आपको काब कल्पद्रूम की रचनाकार बताना है कम है और यहाँ पर तो आपका सीधा उत्तर टू नम्मर है आचार रामचन सुखले ने चिंता वनीतर पाठी को रीती काल का प्रिबर्तक बाना है जो कि बिल्कुल दोस्तों आपका उत्तर टू नम्मर बिल्कुल सही है किके दुजदेव किस परंपरा के कभी है most important question है दोस्तों दुजदेव पूचा ही जाता है कई बार पूचा गया तो दुजदेव किस परंपरा के कभी माने जाते हैं बताइए रीती बद्ध हैं रीती मुक्त हैं रीती सिद्ध हैं या फिर भक्ती परंपरा दुजदेव किस परंपरा के कभी हैं दुजदेव किस परंपरा के कभी ह कि आपको चेन करना है और आपका उत्तर चला जाता है ना क्या चला जाता है दुजदेओ हैं दोस्तो रीती मुक्त रीती मुक्त यानि कि आपका जो बी नम्मर है बी नम्मर वो बिलकुर शही है दुजदेओ रीती मुक्त काब धारा के कभी है बी नम्मर आपका राइट आंस पीछना है। ऐसा आपसे पूचा गया तो आप क्या उत्तर लगाएंगे। वाद से हैना तो अनामिका काब किनके द्वारा लिखा गया तब सभी लोगों को पता है कि सर्चाए अनामिका हो परिमल हो हैना ये जो रचना है ये निराला की है हैना नए पत्ते हो ये सारी सारी रचना किसकी है निराला की है और आपका टू नम्मर है जो बिलकुल सही हो जा नागरजुन त्रिलोचन या फिर रगवीर सहाय बताएंगे आप लोग फूल नहीं रंग बोलते के रचनाकार कौन है जिन भी सात्यों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया एक बार लाइक जरू कर दें अपने मित्रों तक सेयर कर दें और दोस्तो एक बहुत अच्छ का संपूर कोर्स आपको मिलने बाला है यहाँ पर दोस्तो आपको ब्याकरन भी मिलेगा यहाँ पर आपको लाइप किलासें भी मिलेंगी ठीक है यहाँ पर टॉपिक बाइज टेस्ट भी मिलेंगे टिर्की वीडियो भी मिलेंगे डाउट्स किलियर बाले वीडियो भी मिले है ना सारी चीजे मिलने वाली हैं और साथ ही फूल नहीं रंग बोलते हैं आप से पूछा गया तो आपने लगा दिया केदारनात अगरवाल केदारनात के भूल नहीं रंग बोलते हैं बोले सर केदारनात के हैना सुजान हित किरपाकंद ब्योग बेली बली हैना किस कभी की र पाकंद के रचनाय किसकी माने जाती हैं है ना और self study classes एप को जरूद डाउनलोड करने सबी लोग है ना गुरुबार और दोस्तों रभीबार को 2020 test series होती है आपके लिए बिल्कुल फिरी करवाई जाती है है ना और यहां पर सुजान हित आपसे पूचा गया तब आपका उत्तर घनानन्द चला जाता है रीती मुक्त कभी माने जाती हैं दोस्तों घनानन्द है ना और इनकी रचनाय पड़ी है अपनने सुजान हित किरपा को भी याद रखना ब्रज भासा का सबसे प्राचीन गरंत कौन सा है ये कोस्चन तो आपका हो गया है अदोईत बाद की प्रवर्तक कौन है अदोईत बाद की प्रवर्तक कौन है 136 का अंसर आप बताएंगे संकरा चार है बल्लबा चार है मदबा चार है या फिर रामा जाते हैं बताईए 37 जी बताई योतर अदोयत बाद के प्रबर्तक कौन माने जाते हैं यहां पर तो आपको पता है हैना सुनील कुमार जी मोबाइल को आफ करके फिर डाउनलोड करो हैना अदोयत बाद के बताना है जबकि सुधा दोयत के आपको पता है सुधा दोयत के बाद के कौन माने जाते हैं दोस्तों बल्लवा चार माने जाते हैं हैना सबी को पता है दोईत बाद के मदबा चार माने जाते हैं हैना संकरा चार दोस्तों अदोईत बाद के माने जाते हैं ठीक है ये तो आपको पता ही है स्री संप्रदाई की रामा नुजा चार हैं विसिष्टा दोईतबाद के दोस्तों कौन मान जाते हैं रामा नुजाचार मान जाते हैं इनको भी अपन को धीरे धीरे पढ़ते जाना है निम्न मैसे ब्याकरण गरंथ के रूप में प्रतिष्टित है तो ब्याकरण गरंथ के रूप में कौन सा ब्रतिष्टित है दोस्तों बताएं ब्य ब्याकरण गरंत के रूप में प्रतिष्टित है उसके रचनाकार कौन है ये आंसर आपको बताना है राउल बेल है उक्ती ब्यक्ती प्रकरण है बर्न रतनाकर या फिर कुबलाय माला चैन करना है आपको हैना और बहुत सारे लोगों ने बताया है कि सर उक्ती ब्यक्ती प्रक ये जो है ये क्या है ये ब्याकरण गरंत है ये क्या माना जाता है ब्याकरण गरंत माना जाता है और इसके रचनाकार कौन है तो इसके रचनाकार कौन है दोस्तों उक्ती ब्यक्ती प्रकरण है ना और उक्ती ब्यक्ती प्रकरण की रचनाकार आपको जद्दी से लिखना है ज जल्दी से बताओ और बिल्कूर सही है कि जो उक्ती ब्यक्ती प्यक्रण है ये ब्याक्रण ग्रंत है और ये किसकी है दोस्तो दामोदर सर्मा ब्यारी गोडान सर अंगला कोस्चन है हिंदी के प्रारंभिक काल को बीर गाता काल किसने नाम दिया इतना सरल कोस्चन पूछ लिय गया बोले सर हिंदी के प्रारंभे काल को बीर गाता काल नाम किस ने दिया आचार रामचंद्र सुकले ने आचार हजारी प्रसाथ दुबेदी ने राहुल सांकृत्याइन या फिर मिस्र बंधु ने किस ने दिया हिंदी के प्रारंभे काल को बीर गाता काल और ऐसे कितने सात निठोड किलास की अदिक इसक क्लास की अभी लाइप किलास चल नहीं है दोस्तों कल से 2.30 बज़े से चलेगी यानि की दो बच के 3.30 मिनट से किलास चलेगी निठोड वाली तो जिनको भी एडिक लेना है दस्तो निन्यानवे में आपके लिए सब कुछ है ना मिलने वाला है और हिंदी के प्रारंबे काल को बीर गाता काल नाम दिया बुलिसर राम चंदर सुकल लगा दो बैरी गोड आंसर रंगदे बसंती चोला नाटक के रचनाकार कौन है अच्छा क्वेश्चन है रंगदे बसंती चोला ये नाटक किसका है ये आपको बताना है देखते हैं कौन-कौन बता पाता है सुरेंद बर्मा है मौहर राकेस है राहुल चांकृत्यान या फिर भीस में स दे बसंती रंग दे बसंती चोला अच्छा question है दोस्तों रंग दे बसंती चोला आपसे अगर पूछा गया तब आपको सीधा लगाना है क्या लगाओगे बताइजे देखते हैं सबसे पहले उत्तर कौन बता रहा है सतीज जी बहुत बढ़िया कितना बढ़िया बहुत ऑठ्क है रंग दे बसंती चोला भीस में साहिनी भीस में साहिनी बहुत बढ़ी जाओ डी नम्मर आपका बिलकुद साहिए अंगला कोश्चन साकेत में कितने सर्ग है अनॉर्मल कोश्चन आप से पूचा गया साकेत में कितने सर्ग है 15, 11, 12 त यह फिर 7 साकेत में कितने सर्ग हैं ये आपको बताना है और आपने पड़ा है मैत्रीश रंगुपते के बारे में किसर इनका जन्म हुआ था 1886 में है ना चिरगाउ जला जहासी में इनकी भारत भारती रचना 1912 के कारण इनकी प्रसिद्धी के कारण निराष्ट कभी की उपादी दी गई महतमा गांदी के द्वारा है ना इन्होंने साकेत दोस्तों महा काब लिखा जै भारत इन्होंने महा काब लिखा है ना और दोस्तों सा साकेत में सरग अगर पूछा गया बली सर 12 लगा लो, 1931 का ए महाकाब जाता है साकेत, रामकाब पर आधार्त महाकाब है, दोस्तो कौंसा साकेत है, ना, तो यहां पर आपका उत्तर B की तरफ चला जाता है, 12 सर्ग आपका सही हो जाएगा 12 का चक्कर बड़ा है मैंने कि क्या क्या 12 आलबार भक्तों की संक्या 12 साकेत दोस्तों साकेत में सर्ग 12 12 तुल्ची दास की प्रमानिक रचनाएं भी 12 12 का चक्कर राम बिलास सर्मा का जन में भी 1912 12 का चकर बार बार आता है 12 बारा बारा और तुल्ची दास चंदन घिसें के लेखक कौन है यह रचना बताना यह रचना है दोस्तों तुल्ची दास चंदन घिसें के लेखक कौन है विद्यानिवास मिस्र हरी संकर परसाई कोबेरनात या फिर इनमे से कोई नहीं बताएं तुलिसी दास चंदन घेसें के लेकाक कौन माले जाते हैं जिनको भी एड़िसर लेना है शुरुवात से पढ़ना है कल से शुरुवात से किलासे स्टार्ड हो रही है और शुरुवात से आप पढ़ सकते हो recorded course भी रहेगा recorded course जब आपको time मिले सो recorded course से पढ़िए और live class से शुरूआ आप से पढ़िए सारी विवस्ता हैं दोस्तों कहीं जाने की अवस्तक्ता आपको नहीं है उत्तर यहाँ पर चला जाएगा दोस्तों तुलिसी दास चंदन घेसे हैं यह जो रचना है यह है दोस्तों किसकी हरी संकर परसाई परसाई जी की है बी नमबर आपका परसाई जी बिलकुल सही हो जाएगा ठीक है अंगले question की ओर बढ़ेंगे सुलोचना निबंद संकलन है सुलोचना ये किसका निबंद संकलन है विद्या निवास मिस्र का है हरी संकर परसाई का है भारतेंदू हरिस्चंद का है सुलोचना निबंद के रचनाकार कौन माने जाते हैं अच्छा कोस्चन है बताएं और लाइक जरू कर दें दोस्तों अप का सही उत्तर चला जाता है सुलोचन निबंध संकलन के रचना कार Con है पता Hėna उत्तर चला जाएगा दोस्तो क्य हां भारतेंदू जी का है क्या पताहिए जल्दी से और आपका बिल्कूर सही है भारतेंदू हरस्च चन्द यानि कि आपका तीन नमर जो है वो बिलकुत सही है इनका निबंद है संकलन है दोस्तोOR सुलूचना और सी नमर आपका राइट आणसर बेरी गोड़ अंगला क्वेस्चन कारवाउ किस हैकांकी संग्रह है यह कारवाउ है क्या बताओ यह क्या है कारवा है कि कारवाउ क्या है जल्दी बताओ एक किसकी एकांग की संग्राय है अस्किकी विश्णु प्रभाकर भारतेंदु हरिश्चंद या पर भुबनेश्चुर परसाथ बताएं सबी लोग प्रस्ण आपके सामने है उत्तर भी आपको लिखना है अच्छा कॉस्चन है सबी लोग बताएंगे कारबा किसकी एकांग की है और बिलकुर सही आंसर चला जाता है बुलिश्चर ये जो एकांग की है ये भुबनेश्चुर परसाथ की है इसकी बुबनेसल पिरसाद यानि की चार नमबर आपका बिलकुल शही हो जाता है ठीक है बहुत बड़िया एक कारवा है दोस्तों है ना कारवा ठीक है बहुत बड़िया नेक्स्ट है यहाँ पर आओ एतिहासिक नाटक कार के रूप में कौन प्रतिष्टित है आपको चेहन करना है उत्तर आपका क्या हो जाएगा एतिहासिक नाटक कार के रूप में कौन प्रतिष्टित है अच्छा कोश्चन है बहुत बढ़िया और उत्तर सीधा सीधा जाएगा यहाँ पर उन्हें सर एतिहासिक नाटक कार जैसंकर पिरसाद है ना और इनका प्रतम एतिहासिक नाटक है दोस्तों वो कौनसा है रास्री इसका रचना कार क्या है 1915 है ना इनका प्रतम एतिहासिक नाटक कार के रूप में दोस्तों प्रतिष्टित है बट पीपल के लेखा कौन है बट पीपल 145 रामधारी से दिनकर है बट पीपल के मोहर राकेश निर्मल बर्मा या फिर राम कुमार बर्मा बट पीपल की रचनाकार कौन माने जाते हैं इसका उत्तर आपको चैन करना है दिनकर है मोहर राकेश निर्मल बर्मा या फिर राम बट पीपल एक किसकी रचना है कितना अच्छा कॉस्चन है सभी लोग लाइक कर दें और दोस्तो सेल्फ स्टेडी के लासे इप को जरूर डाउनलोड कर लें और एप से दोस्तो आपको फायदा ही होगा सब्ताह में दो दिन 2020 टेस्सी रिच कर आई जाती है बिलकुल फिरी बोस्ते जोर सकते हो है ना पैड कोर्स में अड़ी सल लेना निचोड कोर्स में अड़ी सल लेना तो आप ले सकते हो निचोड के लासे लाइब चला ही रही है और यहाँ पर बट पीपल अगर आपसे पूछा गया तो ये दिनकर की रचना है दोस्तों है ना और दिनकर की आपने बहुत सारी रचना है पड़ी है सबसे पहले तो यही कि 1908 में इनका जन्म हुआ था उनका दिनकर जी का ठीक है तो ये आपको कभी नहीं भूला है दिनकर जी का परसूराम की पृतिक्छा आपको कभी नहीं कौन है आत्मा राम की टेंटें निबंद की रचनाकार कौन है बताइए आत्मा राम की टेंटें निबंद में आत्मा राम की पिर्तीक है तो कौन है आत्मा राम की टेंटें निबंद में आत्मा राम की पिर्तीक कौन है गोपाल गोविंद नाराड मेस्र है गोपाल राम गहम हैं महाभी प्रसाथ दुवेदी या फिर बाल मुकुंद गुप्त बताएं आत्मा राम की टेटें निबंद में आत्मा राम के प्रितीक कौन हैं बताएं और बहुत बड़ी आंसर आया है कि सर आत्मा राम की टेटें है ना ये दोस्तों बाल मुकुंद गुप्त ने दोस्तो एक पत्रक के माध्यम से है ना महा भी पर साथ दुवेदी की आलोच ना की थी पर दोस्तो एक आत्माराम टेटे नाम से एक निबंद लिखा गया था और इसमें दोस्तो ये प्रितीक है कौन आत्माराम की टेटे बालमकुंद गुपत है इन्हें दुवेदी योग और भारते दुवेदी योग की बीच की कड़ी का कभी कहा जाता है इसको भी अपन कुए आत करना है नेक्स्ट है मुझे चांद चाहिए उपन्यास के लेका क्वन है मुझे चांद चाहिए ये किसका उपन्यास है बिक्रम सेट का है सुरेंद बर्मा रांगे रागाओ या फिर अरुं ये जो निबंधे है दोस्त, उपन्यास है, सणी, उपन्यास है ये की इसका उपन्यास है, ओपन्यास है, बिक्रम सीट, सुरेंदर बर्मा, रंगे रागव, या फिर अरुन्धत्ती राय, इतना अच्छा पूश्चन है मुझे चांद चाहिए, मुझे चांद चाहिए, तो पूछो बोले इंद्र, सुरेंद्र का परियाबाची है, सुरेंद्र है ना, तो इंद्र का परियाबाची सुरेंद्र और चांद चाहिए तो इंद्र से पूछो फिर इंद्र देंगे सुरेंद्र, सुरेंद्र, ठीक है, बी नम्मर आपका सही हो जाएगा, ठीक है, के जीवन पर आधारे थे वो आपको बताना है प्रेम चंद के जीवन पर है बंकिम चंदर के जीवन पर है सरत चंदर या फिर रबेंदर नाट ठाकुर के जीवन पर आधारे थे आबारा मसीहा किसकी जीवनी पर आधारे थे ये आपको बताना है और बिलकुर सही उत्तर चला जाता है दोस्तों क्या चला जाता है आबारा मसीहा सरत चंद्र सरत चंद्र के जीवन पर आधारित है और आपका जो तीन नंबर है सी नंबर है वो बिलकोर सही है है ना सी नंबर आपका राइट अंसर हो जाएगा विश्णु प्रभाकर क्रत माना जाता है दोस्तों है ना किसका उपन्यास है आपको बताना है जुलूस उपन्यास के लेका कौन है फढ़ी सुनात रेनू कमले सुर मौहर राकेस या फिर नागरजुन जुलूस किसका उपन्यास है अच्छा कॉस्चन है सभी लोग बताएंगे और सेल्प स्टेडी किलासे से आपको जरूर उटकरने जिन भी सातियों ने और जो भी हमारे साती पैड़ बाले साती हैं उनको हम बता दें कल से दो तीस बजे से आपकी निचोड कक्छा चलेगी निचोड किलास से चलेंगी आधिकाल में क्या महत्पूर्ण है बक्तिकाल में यह चलेंगी ठीक है और दोस्तों आपकी पांच बजे तो एथाबत कलास चले रही है साम को साड़े छे बजे से अपन सुरुवात से अध्यान करेंगे सुरुवात से हिंदी सायत की तिहास लेखन से ठीक है तो यह आपका सेडूल है इससे आप दोस्तों फॉलू करते रहें लिंक आपके गुरुप में पहुंचती यह आपको चेयन करना है बताइए मितले सुरु सुरंग में सुभा एथ कमले सुरु मोहर राकेश या फिर संजीव सुरंग में उपन्यास के लेखाक कौन माने जाते हैं उत्तर आपको बताना है अच्छा कोस्चन है दोस्तों बड़ी या कोस्चन है और आपने बिलकुल सह बताया है कि सर मिथले सुरंग में सुबा है कि रचनाकार है कौन मिथले सुर हैं है ना ये एक नम्मर आपका बिलकूर सही हो जाएगा ठीक है ये एक आपका बिलकूर सही सुरंग में सुबा है मिथले सुर ठीक है बेरी गुड बहुत बड़ी आंसर सबी लोग वीडियो को ल सीरीज से भी आप लोग जोड़ सकते हैं है ना सेलफ इस्टडी किलासे से एप डाउनलोड आपको करना होगा जो भी हमारे हिंदी साहित के साती हैं सभी साती है ना और ये निचोड किलासे चल लई है निचोड किलासे आप दोस्तो एड़ भी से ले सकते हो निचोड किलासे पढ़ सकते हैं है ना चतोर्त बैच यानि की एक जुलाई से स्टार्ड होने बाला है चतोर्त बैच तो इस चतोर्त बैच में भी दोस्तों आप जोड़ सकते हो और अपना अध्याण सुरुआ से कर सकते हो जहां पर विस्तरे तद्यांट टेस्ट ट्रेक के सारी चीज़ें आपको मिलने वाली हैं ठीक है अब यहां पर देखते हैं अपन ये बड़ा ओफर है अभी ओफर है आपके लिए एक हजार निन्यावे आपको दो तीन हजार फीस नहीं बरनी है आपको मातर एक हजार निन्यावे रुपे फीस बरनी है और दोस्तों इसमें आप आराम से पढ़ सकते हो ठीक है ठीक है ओमाई दबंग जी अर्चना जी निरुपमा दार्सू जी बैरी गोड रश्मी पाटक जी रीनू जी सिबांस जी अखलेस जी अकांचा जी आकास जी ठीक है मीनू हेवानी जगदीश जी बिबेक यादव जी सरोज जी प्रमिला म अमता जी ओदै जी ठीक है नीलम कुमारी हैमा जी धन्नबास सभी सातियों को कलपना मनीसा बिजय लच्चमी जी ठीक है बबीता मीनाक्ची रादिका मधू जी मोहित आकास जी राकेस रस्मी पाठक बीनू जी अनिल जी रीता जी ठीक है बबीता जी ओदै जी ज्यानेस आर रीता जी, कार्तेक, पूजा बर्मा जी, रादिका, मधू जी, बबीता जी, गीतिका जी, हैना अमिता जी, बैरिगोट, पूनम, अर्सदीप जी, अंजु जी, रचना, हिंदी किलासेस जी, बहुत बढ़िया, बिलकुल, नरेश बट जी, संजय पाठक जी, नब्या जी, सब अनिसा, राजकुमारी, बंदना जी, प्रेम सिला जी, आनन्द जी, उमेश जी, रैनुका जी, देवेंदर, पूनम, अम्रसरमिला जी, कुमकुम जी, बैरिगोट, बिबेक कुमार, एकता जी, सबी सातियों को अनिलतेबारी जी, स्नेहा, सिबानी जी, पूजा, असबनी, प्रीती जी, सूरस सिंग जी, कृष्णा, हैमलता, असीस, रादिका जी, बैरिगोट, प्रबीर, ओजा जी, राम मूरत, वाम देव जी, उमेश जी, हना राजेश जी, अंजली, देवेंदर, निर्मला, यादव जी, सबी सातियों को धनबाद, जोड़े रहें, लाइक करत अच्छा मौका है, और आप पढ़ सकते हो, लाइक कर सकते हो, सेर कर सकते हो, ठीक है, सबी सातियों को धनबाद, जय, हिंद